अगर जिन्दगी में सक्सेस और निडर बनना चाहते हैं तो लॉयन की इन पांच बातों का जरूर ध्यान रखना नमबर वन सेर की तरह लक्ष पर नजर दोस्तों लायन का एटिट्यूट कहता है कि यदि सफल होना चाहते हो तो लगातार मिलने वाली असफलता से ना घबराओ बल्कि लक्ष पर एक सेर के समान नजर रखो जिस तरह एक सेर अपने सिकार पर नजर गड़ा कर रखता है और मोका पाते ही सिकार कर लेता है बस वैसे ही अपने लक्ष पर नजर रखो और मोका मिलते ही उसे हासिल कर लो यदि आप कुछ सोच सकते हैं तो यकीन मानिये आप उसे कर भी सकते हैं नमबर टू, सेर जैसी मानसिक्ता, सेर को जंगल का राजा कहते हैं, वो इसलिए नहीं कि सेर सबसे बड़ा है, इसलिए नहीं कि सेर सबसे तेज है, और इसलिए भी नहीं कि सेर को दूसरे जानवरों से कोई बड़ा फायदा होता है, सेर की मानसिक्ता ही उसे जंगल का राजा बनाती है जीते वही हैं जो सेर होते हैं बाकी तो मिट्टी के ढेर होते हैं यदि आप सेर बनने से डरते हैं तो आपको बता दूँ दुनिया में सबसे बड़ा डर दूसरों की राय है और जिस छड़ आप भीड से बेखबर होते हैं आप भेड नहीं रह जाते आप सेर बन ज दिल है इसे बाहर निकालो 3. सेर जैसा निडर सहस फीरता सेर का प्रमुक गुण है सेर कभी समर्पन नहीं करता भले ही वह दस लगड़ भगों से घिरा ही क्यों ना हो लडाई खतम होने तक कभी खतम नहीं होगी हो सकता है कि आप असफलताओं से घिरे हो हो सकता है कि आप अपने लक्चों का सिकार करते करते ठक गए हो और कोई जीत नहीं दिख रही हो हार मत मानो आपको लड़ते रहना चाहिए अपने जीवन के लिए लड़ते रहो लकड़ बगों की परवा किये बिना समस्याओं की परवा किये बिना असफलताओं से डरे बिना कोई आत्म समर्पड नहीं 4. सेर जैसी अजादी सेर आजाद है क्योंकि सेर आजादी चाहता है सेर आजाद है क्योंकि वह आजादी के लिए लगता है उसका सौभाव ही कहता है कि वो आजादी के लिए कुछ भी करेगा आपको भी अजादी के लिए लड़ना होगा अपने मन की बात कहने की अजादी आप जो बनाना चाहते हैं वह होने की अजादी आपकी सर्तों पर जीने की अजादी कहा जाता है कि सेर एक दिन में लगबग 20 घंटे सोता है फिर भी वो भूका नहीं मरता क्योंकि वो उड़ता है और अपने काम को पूरा करता है इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप कितनी देर तक काम करते हैं बलकि ये माइने रखता है कि वह काम कितना अच्छा है इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आपने इस काम में कितने घंटे लगाए हैं यह केवल माइने रखता है कि आपने कितनी वेल्यू बनाई है लेजर फोकस के साथ आपके जीवन में जो माइने रखता है उस पर काम करें अपनी छंता के अनुसार सब कुछ करने की एक जोलंत इच्छा पैदा करें तभी जाके आपको सफिलता हासिल होगी